इतिहास के पन्नों से इस कारेकरम का आधार संकलन है विश्वश्नियता के लिए संदर्व ग्रण्थ का संपर्क करें नमस्कार आईए स्वागत है आपका लोकप्रिय कारेकरम इतिहास के पन्नों में आएं देखे सुने सोचे समझे और मनन करें क्या खुछ हुआ आज के दिन इतिहास के पन्नों में क्योंकि आप तो जानते ही है इतिहास हमेशा अपने आपको दोहराता है दिनांग 11 नवंबर 11 नवंबर सन 1911 में इंग्लेंड की रानी मेरी और पंचम जॉर्ज इंग्लेंड से मेडेवना स्टीमर में बैट कर भारत आने रवाना हुए सन 1805 में पिंधारियों ने साल बड़ी ग्राम लूटा सन 1946 में क्रांती सी नाना पाटिल इनका अमरावती आगमन हुआ सन 1930 में अमरावती की पारवती बाई पटवर्धन इनके अटक हुई और 6 महा की सजा हुई सन 1927 में इंद्रभुवन ठेटर में महत्मा उत्सव की शुरुआत हुई सन 1925 में वन विद्वेश विरोज सभा अमरावती में आयोजीत की गई सन 1925 में पंडित मोतिलाल नहरू इनका अमरावती आगमन हुआ और दादा साहिब खापडे से मुलकात हुई लेकिन दिल जमाई हो न सकी पंडित मोतिलाल जी का मुकाम बैरिस्टर रामराव देशमुक के बंगले पर था सन 1918 में विश्व युद्ध समाप्तिव का उत्सव नगरपालिका में मनाया गया सन 1877 में अमरिकन मनोविज्ञानी जी डबल्यू आलपार्ड इनका जन्म हुआ सन 1926 में अभिनेता जानी वाकर इनका जन्म हुआ सन 1888 में मौलाना अब्दुल कलाम आजाद इनका जन्म हुआ सन 1875 में प्रिंस ओफ वेल्स ने बढ़ोदा संस्तान की मुलाकात ली सन 1835 में राणी लक्षमी बाई इनका जन्म हुआ सन 1973 में दिल्ली में अंतर राश्ट्रिय पोस्ट याने डाक टिकीटों की प्रदर्शनी लगाई गई सन 2011 में मार्शल आर्ट के ब्रूस ली इनका निदन हुआ सन 1875 में प्रिंस ओफ वेल्स ने प्रिंसेस डॉक की आदारशिला रखी सन 1868 में शाहिर पठे बाबुराव इनका जन्म हुआ सन 1947 पंडरपूर का मंदिर सभी के लिए खुला किया गया सन 1985 में ध्रू अनु भट्टी राश्ट को समर्पित की गई सन 1872 में किराणा घराने के अब्दुल करीम खांसाहिम इनका जन्म हुआ सन 1936 में अभिनेतरी माला सिन्हा इनका जन्म हुआ सन 1997 में अभिनेता येश्वन दत्ता इनका निधन हुआ सन 1990 में शिल्पकार अर्वीन मैत्री इनका निधन हुआ सन 1866 में अलाबाद उच्च नय लाई का उद्गाटन किया गया और आज राश्ट्रिय शिक्षन दिन